हेलो बच्चों, हमारे YouTube channel ARASTU EDUCATION में आपका फिर से स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम कक्षा सातवीं की एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका 2023-24 से सामाजिक विज्ञान विषय के अध्याय 2 राजा और उनके राज्य के क्वेश्चन आंसर सॉल्व करेंगे। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखिए क्वेश्चन नंबर 1 दिया है, राजराज और राजेंद्र प्रथम द्वारा निर्मित किस स्थान के मंदिर स्थापत्य और मूर्तिकला की दृष्टि से उत्कृष्ट हैं? इसका राइट आंसर है ऑप्शन ब तंजावुर और गंगई कोडचुलपुरम। यहाँ आंसर लिख लें। आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर 2, चोल काल में नाडु कहा जाता था। इसका राइट आंसर है ऑप्शन आ गांवों का समूह है। गांवों का समूह चोल काल में नाडु कहा जाता था। आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर 3, गंगा घाटी में गुर्जर प्रतिहार, राष्ट्रकूट और पाल वंश के शासक सदियों तक किस राज्य पर नियंत्रण के लिए आपस में लड़ते रहे? इसका राइट आंसर है ऑप्शन द कन्नौज। यहाँ लिख लें। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 4, सातवीं शताब्दी के प्रारंभ में राजाओं ने अपने सामंत के रूप में किन्हें मान्यता प्रदान की गई थी? इसके आंसर में लिखिए, सातवीं शताब्दी के प्रारंभ में राजाओं द्वारा बड़े भूस्वामी और योद्धा सरदार को सामंत के रूप में मान्यता प्रदान की गई थी। आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर 5, चालुक्य राजाओं को हराकर दंती दुर्ग द्वारा किए गए अनुष्ठान का विवरण लिखिए। इसके आंसर में लिखिए, दंती दुर्ग ने चालुक्य राजाओं को हराकर हिरण्यगर्भ नामक अनुष्ठान किया। यदि कोई जन्म से क्षत्रिय न हो तो भी इस अनुष्ठान से वह दोबारा क्षत्रित्व प्राप्त कर लेगा। हिरण्यगर्भ का अर्थ होता है सोने का गर्भ। आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर 6, चौहान शासकों का राज्य विस्तार किन किन क्षेत्रों में था? इसका आंसर लिखिए, दिल्ली और अजमेर के आसपास के क्षेत्रों में चौहान शासकों का राज्य विस्तार था।
आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर सेवन, कल्हण द्वारा कश्मीर के राजाओं का इतिहास लिखने के लिए किन स्रोतों का उपयोग किया गया? इसके आंसर में लिखिए, शिलालेखों, दस्तावेजों, प्रत्यक्षदर्शियों के वर्णन और इतिहास सहित अनेक स्रोतों का उपयोग कल्हण द्वारा कश्मीर के राजाओं का इतिहास लिखने में किया गया। आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर एट, गंगा घाटी के कन्नौज नगर को लेकर किस वंश के शासकों के बीच लंबे समय तक संघर्ष होता रहा और क्यों? इसके आंसर में लिखिए, गुर्जर प्रतिहार, राष्ट्रकूट और पाल वंशों के शासक के बीच लंबे समय तक संघर्ष होता रहा, क्योंकि यह गंगा घाटी प्राकृतिक संपदा से भरा हुआ एक उन्नत क्षेत्र था। आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर नाइन, चोल शासन में सभा की सदस्यता के लिए क्या अर्हता थी? इसके आंसर में लिखिए, चोल शासन में सभा की सदस्य सदस्यता के लिए निम्न अर्हता थी। पहला, उनके पास भूमि हो जिसमें राजस्व वसूला जाता हो। दूसरा, उनके पास अपना घर हो। तीसरा, वेदों का ज्ञान हो। चौथा, उनकी उम्र 35 से 70 के बीच हो। आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर टेन, चोल वंश द्वारा किस प्रकार सत्ता प्राप्त की गई? इसके आंसर में लिखिए, चोल वंशीय मुखिया विजयालय ने मठहरियों को हराकर वहां तंजावुर शहर और निशुंभ सूदनी देवी का मंदिर बनवाया। इसके बाद विजयालय के उत्तराधिकारियों ने पड़ोसी क्षेत्रों को जीता और अपना क्षेत्रफल बढ़ाकर सत्ता प्राप्त की। आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर इलेवन, चोल राजाओं के समय विकसित स्थापत्य एवं मूर्तिकला की विशेषताएं लिखिए। इसके आंसर में लिखिए, चोल राजाओं के समय विकसित स्थापत्य और मूर्तिकला की विशेषताएं निम्न हैं। पहला, ऊपरी छत पतली थी। दूसरा, पत्थरों की प्रतिमाओं से दीवारें सजाई गई थी। तीसरा, कांसे की प्रतिमाएं थी। चौथा, चोल कांस्य प्रतिमाएं संसार की उत्कृष्ट कलाकृति थी।
आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, चोल राजाओं के समय कृषि एवं सिंचाई की क्या विशेषता थी? इसके आंसर में लिखिए, चोल राजाओं के समय कृषि के लिए जंगल साफ किए गए, भूमि समतल की गई, बाढ़ रोकने के तटबंध बनाए गए एवं सिंचाई के लिए कुएं खोदे गए एवं विशाल सरोवर बनाए गए। इस प्रकार की व्यवस्था चोल राजाओं के समय कृषि एवं सिंचाई के लिए की गई थी। आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर थर्टीन, चोलकालीन प्रशासन व्यवस्था की प्रमुख विशेषताएं लिखिए। इसके आंसर में लिखिए, चोलकालीन प्रशासन की विशेषताएं निम्नलिखित हैं। पहला, प्रशासन ग्राम परिषद नाडु और उर में विभक्त था। दूसरा, किसानों की बस्ती उर कहलाती थी। तीसरा, गांव के समूह नाडु कहलाते थे। चौथा, ग्राम परिषद और नाडु द्वारा न्याय और कर वसूला जाता था। तो बच्चों, यहाँ पर आपका अध्याय दो कंप्लीट होता है। आपको वीडियो कैसा लगा? यदि पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल ARASTU EDUCATION को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको एडग्रेड अभ्यास पुस्तिका के सभी विषयों के वीडियो आसानी से मिल सके। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.